जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 अक्टूबर और 27 अक्टूबर 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, क्या योग होंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं कि क्या तिथि नक्षत्र और योग बनेंगे। 26 अक्टूबर का दिन मंगलवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि रहेगी सुबह तक। आर्द्रा नक्षत्र रहेगा। शिव नाम का योग बनेगा। शाम को सिद्ध नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है। सूर्य तुला राशि स्वाति नक्षत्र में है। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। सत्ताईस अक्टूबर बुधवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है। आर्द्र नक्षत्र रहेगा जो कि सुबह सात बजकर आठ मिनट तक है। उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र प्रारंभ होगा। सिद्ध नाम का योग बना हुआ है। शाम को साधे नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है। उसके बाद आज ही चंद्रमा कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य तुला राशि में बैठे हुए हैं मंगल के साथ और सूर्य स्वाति नक्षत्र में भी है। रवि योग रहेगा इस दिन। अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। तो चंद्रमा की स्थिति के अनुसार ही आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन देखने को मिलेंगे। यहाँ चंद्रमा 26 अक्टूबर के दिन मिथुन राशि में है, आपके ग्यारहवें भाव में है। तो इस दिन आप अपने आप को फिट रखने के लिए या अपनी मानसिक शांति के लिए कुछ ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे जो आपको एनर्जेटिक बना सके, जो आपकी हर तरह की परेशानियों को दूर कर सके। आप कुछ योग की तरफ जा सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं जो आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके माता पक्ष की तरफ से आज धन लाभ होने की संभावनाएं बड़ी प्रबल बनी हुई हैं। या तो माता पक्ष से आपको धन लाभ होगा या अगर आपकी माता वर्किंग है तो उनको एक अच्छी उपलब्धि प्राप्त होगी जो घर परिवार के माहौल को बदल देगी। आपके लिए ये दिन एक बेहतरीन दिन में साबित होगा। बेहतरीन शाम आपकी बन सकती है। कुछ रिश्तेदारों का आना हो सकता है या आपके दोस्त घर पर आ सकते हैं।
प्रेम जीवन के लिए भी ये समय काफ़ी अनुकूल है। प्रेम जीवन भी आपका इस दिन अच्छा रहेगा। अब चंद्रमा क्योंकि इस दिन ग्यारहवें भाव में है तो चंद्रमा की जो स्थितियाँ हैं वो कई तरह से लाभदायक बनी हुई हैं। अब मिथुन राशि में चंद्रमा की उपस्थिति आपको धर्म कर्म की तरफ भी लेकर जाएगी। धर्म कर्म की तरफ भी आपकी रुचि रह सकती है। या परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थान पर आप जा सकते हैं। परिवार वालों के साथ अच्छा वक्त व्यतीत करने के लिए ये दिन बेहद अनुकूल है। आज आपके लिए एक रंग बड़ा भाग्यशाली होगा जो कि सफ़ेद रंग है। सफ़ेद रंग अगर आज आप पहनते हैं तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। और आज दोपहर से शाम तक का समय कुछ लाभदायक स्थितियों को निर्मित करेगा। दोपहर में 12 बजे से और शाम 3 बजे तक का समय ये बेहद लाभदायक रहेगा। कुछ ना कुछ ऐसा कार्य आपका होगा जो जीवन में खुशी लेकर आएगा आपके लिए। अगर कार्यक्षेत्र की देखें तो कार्यक्षेत्र में किसी भी तरह की परिस्थिति हो, उनमें उनसे आगे बढ़ने का रास्ता आपको दिखाई देगा। किसी भी तरह की विपरीत स्थिति हो, आपका जो आत्मविश्वास है, आपकी जो बुद्धिमानी है, उसका परिचय आप देंगे और हर परिस्थिति से बाहर निकलेंगे। आपकी अपनी वाक कला का प्रयोग करेंगे जो काफ़ी लाभदायक रहेगा और अपनी वाणी के जरिए अपने कामों को सुलझा पाएंगे। परीक्षा की कोई भी घड़ी हो, लेकिन आप अपनी कुशलता का परिचय देंगे और बाद में इसी चीज़ के लिए आपकी प्रशंसा भी होने वाली है। अपने व्यापार में अपने जो भी आर्थिक स्थिति है, जो लेन देन है, उनको ठीक रखें ताकि आपके मार्केट में आपकी साख बनी रहे। विशेषकर उन लोगों के सामने जिनसे आप पिछले कुछ समय से आपने किसी से कोई पैसा उधार लिया था। तो अपनी हर बात को याद रखें, बिल्कुल ना भूलें। अगर आप ऋण लेते हैं और उसको एक बार चुकता कर देते हैं तो निश्चित रूप से उनके मन में आपके प्रति जो इज्जत है वो रहती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। आमदनी बढ़ने के आज योग बन रहे हैं। व्यवसायी है जो इस राशि के, उनके लिए आज का दिन अनुकूल बना हुआ है। व्यवसायियों को आज निश्चित रूप से लाभ ज़रूर होने वाला है। संतान को लेकर आज कोई बड़ा फैसला आप ले सकते हैं। उनके भविष्य से जुड़ी हुई कोई चीज़ आप प्लान कर सकते हैं, जैसे नई पॉलिसी ले सकते हैं या आप उनके एडमिशन के बारे में सोच सकते हैं। कहीं इंस्टीट्यूट में आप उनका एडमिशन करा सकते हैं। तो उनकी तरफ आज आप अपनी जिम्मेदारियों का बखूबी निर्वाह करेंगे। परिवार का माहौल ठीक ठाक रहेगा। परिवार में किसी सदस्य की सेहत ज़रूर बिगड़ सकती है, उनकी सेहत का ध्यान रखें। प्रतियोगी परीक्षा के लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप मेहनत करेंगे तो उसका रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। कहीं आज अच्छे भोजन का आनंद भी ले पाएंगे, किसी समारोह आदि में जा सकते हैं। लेकिन ये भोजन, बाहर के भोजन से आपको थोड़ा सावधानी रखनी है। पेट संबंधी परेशानी आपको देखने को मिल सकती है।
शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है, गृहस्थ जीवन अच्छा रहेगा और प्रेम जीवन भी आज आपका अच्छा रहेगा। तो कुल मिलाकर ये दिन आपके लिए अनुकूल साबित होगा। आप 27 अक्टूबर के देखें तो 27 अक्टूबर सुबह तक चंद्रमा मिथुन राशि में है, उसके बाद कर्क राशि अपनी राशि में आ जाएंगे। तो सामाजिक तौर पर काफ़ी सक्रिय रहेंगे। कुछ सामाजिक कामों से कुछ ऐसी गतिविधियों का हिस्सा आप बन सकते हैं। आपके परिवार के सदस्य आपका ध्यान आकर्षित कर पाएंगे। शाम का वक्त अच्छा बीतेगा। शाम का वक्त घर परिवार के साथ, दोस्तों के साथ बड़ा अच्छा व्यतीत होगा। कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ ध्यान देंगे जो आपने काफ़ी दिनों से अपने कुछ ऐसे कार्य जो काफ़ी पेंडिंग पड़े हुए थे उनकी तरफ आज आप ध्यान देंगे। तो शाम का समय उन सभी चीज़ों को समेटने में आज आपका रह सकता है। आज के दिन स्टूडेंट्स जो सीखते हैं और दूसरे से जो प्रेरणा लेते हैं वो बड़ी काम की होने वाली है। जहाँ भी ज्ञान मिले वहाँ से सीखना चाहिए, चाहे वो आपसे छोटा हो चाहे वो आपसे बड़ा हो। और यही बात आज आपके लिए साबित होगी। आज आपको बहुत सी चीज़ें सीखने को मिल सकती हैं, कुछ छोटों से मिल सकती हैं, कुछ बड़ों से मिल सकती हैं। आपके टीचर्स से भी आज आपको सहयोग प्राप्त होगा। अगर आप कोई कार्य कर रहे थे, अगर आप हायर एजुकेशन से जुड़े हैं और आपको अपने टीचर्स का सहयोग चाहिए था तो ज़रूर आप उनसे सहयोग लें। उनके सहयोग से आप अपने कार्यों को पूरा कर सकते हैं, आगे बढ़ने की प्रेरणा आपको मिल सकती है। जीवन साथी को लाभ मिलने की संभावनाएं आज ज़्यादा बनी हुई हैं और आपने अगर कुछ उम्मीदें लगाई हुई थी किसी से तो वो उम्मीदें आज आपकी पूरी हो सकती हैं। लव रिलेशन अच्छा रहेगा, मधुरता रहेगी, कुछ नए दोस्त भी बनेंगे, नए दोस्तों के साथ अच्छा समय बीतेगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए ये दोनों दिन आपके लिए अच्छे साबित होने वाले हैं, सही साबित होने वाले हैं। उपाय की बात करें, उपाय के तौर पर आप गणेश जी को हरी दुर्वा चढ़ाएं, जो दूब घास होती है, उससे आपको नौकरी में, बिजनेस में जो छोटी मोटी परेशानियां हैं वो दूर होती हुई दिखाई देंगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।